नमस्कार। श्रीमती वीणा, सह आचार्य, रसायन विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय नोहर। बीएससी पार्ट फर्स्ट में आज का हमारा टॉपिक है ट्रांजिशन स्टेट एंड इंटरमीडिएट्स, संक्रमण अवस्था तथा मध्यवर्ती। इससे पहले की क्लास में एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम के बारे में हमने अध्ययन किया था और उसके काइनेटिक रिक्वायरमेंट्स के बारे में, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन के बारे में पढ़ा था। आज की इस क्लास में ट्रांजिशन स्टेट्स और इंटरमीडिएट्स क्या होते हैं और इनके मध्य क्या डिफरेंसेस हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में रिएक्टेंट्स का प्रोडक्ट्स में परिवर्तन एक पद अथवा एक से अधिक पदों में हो सकता है, और जब कोई अभिक्रिया एक ही पद में संपन्न होती है तो ऐसी अभिक्रिया में कोई भी इंटरमीडिएट या मध्यवर्ती नहीं बनता है। एक ये रिएक्शन आप देख रहे हैं शीट पर, ए प्लस बी सी आपस में क्रिया करके प्रोडक्ट बनाते हैं ए बी प्लस सी। तो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में परिवर्तन के बीच में एक स्टेज ऐसी आती है जिस पर एक नई ज्यामितीय संरचना बनती है जिसे ट्रांजिशन स्टेट अथवा संक्रमण अवस्था कहते हैं, ए, बी और सी, जिसमें पुराना जो बंध है वो टूटने की अवस्था में होता है तथा नया बंध निर्माण होने की अवस्था में होता है। तो अभिक्रिया के दौरान जैसे जैसे ए बी बंध बनता है, बी सी बंध टूटना शुरू होता है। परिणाम स्वरूप सिस्टम एक ऐसी अवस्था पर पहुंचता है जहां उसकी ऊर्जा उच्चतम होती है तथा उसकी स्टेबिलिटी न्यूनतम होती है। तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स द्वारा इस ग्रहित इस उच्चतम स्थितिज ऊर्जा अवस्था को संक्रमण अवस्था कहते हैं।
और अंततः यानी फाइनली बी सी बंध जो रिएक्टेंट है वो पूर्णतया टूट जाता है तथा प्रोडक्ट ए बी के बीच में ये बंध बन जाता है। तो किसी अभिक्रिया के लिए सक्रियण ऊर्जा का मान क्रियाकारक तथा संक्रमण अवस्था की ऊर्जा के अंतर के बराबर होता है, जबकि डेल्टा जी यानी फ्री एनर्जी क्रियाकारक व उत्पाद की ऊर्जा का अंतर होता है। पुनः पढ़ती हूँ मैं इसे कि किसी अभिक्रिया के लिए सक्रियण ऊर्जा का मान क्रिया कारक तथा संक्रमण अवस्था की ऊर्जा के अंतर के बराबर होता है, जबकि डेल्टा जी का मान क्रियाकारक व उत्पाद की ऊर्जा का अंतर होता है। अब अगर हम जो सक्रियण ऊर्जा है वो बीसी तथा ए बी बंधों की प्रबलता पर निर्भर करती है। किस प्रकार से कि बी सी के बीच में बना हुआ बंध जितना प्रबल होगा, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन उतनी ही अधिक होगी, अर्थात अभिक्रिया धीमी गति से संपन्न होगी। इसके विपरीत ए बी बंध जितना प्रबल होगा, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन का मान कम होगा तथा अभिक्रिया तेज गति से संपन्न होगी। तो ये जो एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम आप देख रहे हैं, potential energy versus progress of a reaction के बीच में वन स्टेप रिएक्शन का ये एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट के बीच में एक स्टेज आती है ट्रांजिशन स्टेट। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि रिएक्टेंट और ट्रांजिशन स्टेट की जो ऊर्जा एनर्जी डिफरेंस है वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है, जबकि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का जो एनर्जी डिफरेंस है वो डेल्टा जी की वैल्यू है। अब हम पढ़ेंगे कि ऐसी अभिक्रिया जो दो या दो से अधिक पद में संपन्न होती हैं। तो दो पदों में संपन्न होने वाली अभिक्रिया में दो संक्रमण अवस्थाएँ होती हैं और जिनके मध्य एक गहरी खाई होती है। एक गहरी खाई जैसी एनर्जी लेवल डायग्राम में अगर अभी हम देखेंगे वो दिखेगी आपको कि एक खाई होती है जिसको हम स्पष्ट एनर्जी लेवल डायग्राम में देखते हैं। और ये जो ये यहाँ देख रहे हैं आप, ये जो गहरी खाई जहाँ इंटरमीडिएट नीचे लिखा हुआ है, ये जो अवस्था होती है किसी भी संक्रमण अवस्था की तुलना में इस सिस्टम की ऊर्जा न्यूनतम एवं संरचना निश्चित होती है, जिसे मध्यवर्ती या इंटरमीडिएट अवस्था कहा जाता है। अब एक वन स्टेप रिएक्शन में देखिए कि किस प्रकार से जो रिएक्टेंट्स हैं वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हैं। रिएक्टेंट से इंटरमीडिएट के बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट फर्स्ट बनती है और इंटरमीडिएट से प्रोडक्ट के बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट सेकंड बनती है, यानी ट्रांजिशन स्टेट फर्स्ट और ट्रांजिशन स्टेट सेकंड के बीच में इंटरमीडिएट होता है। अब इनमें डिफरेंस क्या है कि इन दोनों संक्रमण अवस्थाओं यानी टी एस वन और टी एस टू की ऊर्जा स्तर इंटरमीडिएट की तुलना में अधिक होता है और जो इंटरमीडिएट होती है यानी जो मध्यवर्ती होता है इसकी संरचना निश्चित होती है और एनर्जी लेवल इनका कम होता है। जैसे आप यहाँ इस एनर्जी लेवल डायग्राम में आप देखें, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने में दो पीक आप देख रही हैं, पहला टी एस वन, दूसरा टी एस टू और उनके बीच में एक जो खाई है, जो गड्ढे जैसी जो संरचना है वो है रिएक्टेंट। अब जो ये मध्यवर्ती है और जो संक्रमण अवस्था है, इनमें कुछ बेसिक डिफरेंस है कि संक्रमण अवस्था को पृथक रूप से प्राप्त नहीं किया जा सकता, जब जबकि विशेष परिस्थितियों में मध्यवर्ती को प्राप्त किया जा सकता है। अब अगर हम इसके डिफरेंस को पॉइंट वाइज अगर हम लेके चलें तो आप देखें, पहला पॉइंट देखिए कि संक्रमण अवस्था की उच्चतम ऊर्जा होती है, जबकि मध्यवर्ती में संक्रमण अवस्थाओं के मध्य की जो है ऊर्जा स्तर होता है, यानी संक्रमण अवस्था से ऊर्जा स्तर मध्यवर्ती का कम होता है। दूसरे पर स्टेप में आप देखें कि संक्रमण अवस्था एक या अधिक पदों में वाली रिएक्शन में पाई जाती है।
जबकि जो मध्यवर्ती है वो सामान्यतः दो अथवा अधिक पदों में होने वाली रिएक्शन में ये मध्यवर्ती अवस्था पाई जाती है। थर्ड पॉइंट देखें कि संक्रमण अवस्था में रिएक्टेंट में कुछ बंध टूटने की अवस्था में तथा उत्पाद में कुछ नए बंध बनने की अवस्था में होते हैं, लेकिन इनकी कोई निश्चित संरचना अथवा ज्यामिति नहीं होती। दूसरी तरफ अगर इंटरमीडिएट में अगर हम देखें तो इसमें रिएक्टेंट के समस्त बंध टूट जाते हैं और इनकी संरचना और ज्यामिति दोनों ही निश्चित होती हैं। फोर्थ और लास्ट और वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये है कि संक्रमण अवस्था को प्राप्त नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ अगर हम इंटरमीडिएट में देखें तो विशेष परिस्थितियों में इन्हें प्राप्त किया जा सकता है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक आज का है, ट्रांजिशन स्टेट एंड इंटरमीडिएट्स के बारे में हमने पढ़ा। So thank.